देखो।
भाई जी कुलवीर भाई ये प्योर साहिवाल गाय है दूसरे ब्यांत की है।
हाँ जी। दूसरे ब्यांत में अभी ब्याने वाली है।
हाँ जी।
कितना समय पड़ा भाई?
अभी चार से पाँच दिन का समय ले लेगी जी।
ओके जी।
हाँ जी। ऑर्डर आप देख सकते हैं कितना अच्छा ग्रोथ कर रही है।
बढ़िया बना रही है हाँ जी।
हाँ पहली बार इस गाय ने अठारह लीटर प्लस दूध दिया हुआ है।
हाँ जी।
और दूसरी बार अब ये ब्याणे में पाँच सात दिन में जैसा भी टाइम लेती है ये भी कुलवीर भाई दूसरी बार ब्याई है।
ब्याएँगी। दूसरे बार में कब की ब्याई है जी?
आठ दिन की ब्याई है जी
आठ दिन हो गए ब्याई को।
इसके पीछे भी बछड़ा है जी।
मेल काफ़ी इसका है।
अब आठ दिन की ब्याई में कोई भी भाई पंद्रह लीटर दूध चेक कर सकता है जी।
पंद्रह लीटर दूध निकालने वाला।
हाँ जी।
और अडर आप लोग सामने देख सकते हो दोस्तों, अगर इसका दूध रोका होता ना जी तो एकदम फिक्स कर जाना था अडर इसने।
हाँ जी। हाँ जी। कल आपा खरीदी थी और अब ये दूसरी बार ब्याने वाली है जी।
अच्छा जी। कितना समय पड़ा भाई अभी?
अभी सर इस महीने के एंड तक भी आ जाएगी यानी कि बीस बाईस दिन में।
अच्छा जी। बीस बाईस दिन अभी पड़े हुए हैं।
हाँ जी।
और दूध भाई कितना दिया फिर पहले बार में?
पिछली बार इसने चौबीस पच्चीस लीटर दूध कंटिन्यू दिया जी।
चौबीस पच्चीस।
हाँ जी। और आप अब इसको छोड़ी हो गए लगभग पचास दिन हो गए इसको दूध छोड़े हुए।
कहने सत श्री अकाल दोस्तों, मैं आपका अपना कुलवीर सिंह स्वागत करता हूं जी आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हर दिन की तरह आज फिर से एक नई वीडियो आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हुए हैं जी। और आज की वीडियो के लिए फिर से अपनी विज़िट है जी Subhash Bishnoi Dairy फार्म की। Subhash Bishnoi जी के फार्म पर आज फिर से पहुंचे हुए हैं। खास गंगानगर शहर से ये वीडियो लेकर आए हैं जी। श्री गंगानगर से जब श्री करणपुर की तरफ गंगानगर शहर से बिल्कुल बाहर निकलते ही भाई का फार्म आ जाता है जी, बिल्कुल मेन रोड के ऊपर। जो पीछे आप लोग दरख्त देख रहे हो ना जी, वृक्ष देख रहे हो सफ़ेदे, वो मेन रोड के ऊपर लगे हुए हैं जी। और रूटीन में वीडियोस आप लोग देखते रहते हो हर बार की तरह। आज फिर से जो नौ गाय आप लोग भाई के पीछे देख रहे हो, सभी की सभी सेल के लिए अवेलेबल। आगे की जो डिटेल बातचीत है वो सुभाष जी के साथ करते हैं और आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। सत श्री अकाल जी,
सत श्री अकाल कुलवीर भाई।
कैसे हो सुभाष जी?
बढ़िया भाई जी, जो भी भाई यूट्यूब देख रहे हैं सारे भाइयों को राम राम, सत श्री अकाल जी।
ओके जी। तो सुभाष जी, काम काज घर परिवार कैसा है भाई?
मौज है जी, परमात्मा की मेहर है जी।
बहुत अच्छी बात है जी, बहुत अच्छी बात है। और सुभाष जी, फिर आगे की बातें शुरू करने से पहले एक बार प्रॉपर एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर बता दीजिए भाई।
मेरा नाम Subhash Bishnoi है और अपना ये dairy farm Subhash Bishnoi dairy farm के नाम से है।
हाँ जी,
श्री गंगानगर मेन सिटी के बिल्कुल बाहर, करणपुर रोड, सैनिक स्कूल के सामने। और कॉन्टैक्ट नंबर है जी अठानवे दो सौ चौरानवे जीरो तैंतीस सत्तावन और पचानवे चार सौ पचानवे बाईस आठ सौ एक।
सही है जी। ओके जी। तो सुभाष जी रूटीन में वीडियोस लाते रहते हैं, सही है जी।
जी हाँ जी
तो आज एक बात अपने देखने वाले भाइयों को भी बता देना चाहता हूँ कि बस आधा घंटा पहले आपकी कॉल आई कि कुलवीर जी कहाँ हो, मैंने बोला जी गंगानगर, तो आप बोला जी आ जाओ, सही है।
जी हाँ जी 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 हाँ जी।
कोई पहले से सिस्टम सेट नहीं था, कोई तैयारी नहीं थी, कोई गाय नहलाई नहीं है।
कोई तैयारी व्यारी कुछ नहीं जी, कोई गाय नहलाई भी नहीं।
सही बात है जी।
हाँ जी।
तो इसका थोड़ा सा इल्म होना चाहिए ना, भाइयों को भी पता चलना चाहिए कि ये नहीं कि पहले से शेड्यूल सेट था फिर वीडियो।
हाँ जी हाँ जी। हाँ नहीं, कई बार होता है वीडियो को अभी पूरा अपनी मतलब दो तीन वीडियो आपने बना दी, लगातार ऐसे ही बनती है।
हाँ, पहले भी दो तीन बार ऐसा ही हुआ कि कोइंसिडेंस के मैं इधर आता हूँ तो आपका जैसे जैसे फ़ोन कॉल आया तो चलो वीडियो बना लेते हैं।
हाँ जी। जी जी। हाँ जी। हाँ जी, वैसे कोई स्पेशल तैयारी नहीं भी गाय नवा दी, कोई मोरे ज़्यादा डाल दिए, दूध नहीं निकाला, ऐसा कोई भी तैयारी नहीं किसी गाय की।
हाँ जी, जैसी फार्म पर हैं वैसी की वैसी दिखाना सही है जी।
ना नॉर्मल, जो नॉर्मल सब चीज।
तो सुभाष जी आज नौ गाय आपके पीछे दिख रही हैं जी, भाई आठ गाय सॉरी।
हाँ जी। जी।
कित कौन कौन सी पहले ब्रीड मिलने वाली है जी?
साहिवाल ज़्यादा होती है जी अपने पास, और राठी भी रहती है, थार पारकर भी रहती हैं, और क्रॉस में भी रहती है जी।
हाँ जी, सही है जी। और यही ब्रीड हम लोग वीडियो में दिखाने।
हाँ, ज़्यादातर साहिवाल ही होती हैं जी अपने पास, और वो भी ब्रीड में, बढ़िया ब्रीड में अच्छी मिल्किंग वाली गाय होती है जी।
ओके जी, बढ़िया बात है जी।
जी।
तो सुभाष जी आज दूध का फिर क्या सिस्टम रहने वाला है जी, कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा?
कम से कम दस ग्यारह लीटर जी,
ज़्यादा से ज़्यादा भाई
बाईस प्लस जी।
10-11 लीटर से लेकर 22 प्लस तक जाएगा।
जी हाँ जी।
सही है जी। और दाम फिर कैसा रखा गया जी?
दाम सबसे कम उनतीस हज़ार रुपये, ट्वेंटी नाइन जी।
ट्वेंटी नाइन थाउजेंड, उनतीस हज़ार से दाम की शुरुआत होगी और ज़्यादा से ज़्यादा भाई
जी। एक लाख पच्चीस हज़ार तक जी।
एक पच्चीस तक, वो जैसे जैसे गायों की क्वालिटी वैसे दाम।
जी। हाँ, वो गाय की ब्रीड, मिल्क कैपेसिटी और बॉडी करेक्टर और उसकी ब्यूटी के अकॉर्डिंग सारे रेट होंगे जी।
ओके जी। तो सुभाष जी फिर ज़्यादा समय बातों में नहीं गुजारेंगे।
जी।
मेरे को भाई का किसी का कमेंट याद आ गया, आज सुबह ही मैं पढ़ रहा था कि कुलवीर जी आप बातों में समय बहुत व्यतीत करते हो।
जी। <laughs>
तो उसमें क्या रहता है ना सुभाष जी, एक तो रहता है कि भाई पंद्रह बीस दिन के बाद मिलते हैं, वीडियो के ज़रिए ही बातें कर लेती हैं, सभी भाइयों को भी मालूम चलना चाहिए, है ना जी।
जी। जी जी।
तो बाकी क्या है कि थोड़ी इंट्रोडक्शन भी ज़रूरी होती है, तो एक एक करके गाय चलाते हैं जी, साथ में बातचीत करते हैं।
जी। जी। ठीक है।
हाँ जी दोस्तों, इससे आगे एक एक करके गाय आप लोगों को चलाकर दिखाई जाएंगी और पहली गाय आप लोगों के सामने आ चुकी है जी। पहले रंग रूप ब्रीड क्वालिटी देख लीजिए, दूसरे नंबर पर देखिए गाय का स्वभाव। दोनों के दोनों भाई नीचे बैठे हैं, एक सीधी तरफ से एक उल्टी तरफ से, एक परसेंट भी कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं। डिटेल इसकी जानते जाएंगे सुभाष जी से। हाँ जी सुभाष भाई डिटेल बता दीजिए भाई, आप चलाते रहिए जी गाय को।
भाई जी कुलवीर भाई, ये प्योर साहिवाल गाय है, दूसरे ब्यांत की है।
हाँ जी, दूसरे ब्यांत में अभी ब्याने वाली है।
हाँ जी।
कितना समय पड़ा भाई?
अभी चार से पाँच दिन का समय ले लेगी जी।
ओके जी,
हाँ जी। ऑर्डर आप देख सकते हैं कितना अच्छा ग्रोथ कर रही है।
बढ़िया बना रही है।
हाँ, पहली बार इस गाय ने अठारह लीटर प्लस दूध दिया हुआ है, और दूसरी बार अब ये ब्याने में पाँच सात दिन में जैसा भी टाइम लेती है ब्याएंगी।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, पीछे होकर चला दे भाई, थोड़ा सा चलने में कर रही है।
चला दे पीछे को चला दे। हाँ, हाँ, क्यों मोरे का कर रही है ना।
हाँ जी, हाँ हो जाता है जी। तो
और अब की बार ये बाईस लीटर से ऊपर दूध दे सकती है जी।
अच्छा, 20 प्लस गारंटी वाला कहने का मतलब रहेगा, सही है, है ना जी।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
बाकी बात करें स्वभाव की, वो जैसे स्लो स्लो मोशन है ना जी, वैसे चलती है।
बिल्कुल शांत स्वभाव के जी। हाँ जी हाँ जी।
और भाई क्या दाम इसका कर रहे हो जी?
ये कुलवीर भाई एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये देंगे। आज की वीडियो की टॉप क्लास की गाय,
एक लाख सबसे ज़्यादा दाम वाली और सबसे टॉप ब्रीड की यही है।
ब्रीड की भी और दूध क्षमता भी।
सही है जी। एक पच्चीस की देनी है जी।
हाँ जी। हाँ जी, एक पच्चीस की देंगे जी।
मान सम्मान।
मान सम्मान हो जाएगा मौके पे जी।
जो भी भाई खरीदने आएगा तो उसका मान सम्मान किया जाएगा। कहने का मतलब किसी को निराश नहीं किया जाएगा।
जी हाँ जी।
सही है जी। बाँध दीजिए भाई, दूसरी गाय ले आओ।
अब मान सम्मान आपने पूछ ही लिया कुलवीर भाई तो आज दीपावली का भी अब टाइम चल रहा है तो आज ऑफ़र है जी 500 किलोमीटर ट्रांसपोर्ट फ्री देंगे जी अपन।
हाँ जी। हाँ जी। बहुत अच्छी बात है जी। 500 किलोमीटर तक की ट्रांसपोर्टेशन दोस्तों, ये जो आठ गाय आप लोग सामने देख रहे हो, इन आठ गायों में से कोई भी गाय खरीदिए 500 किलोमीटर तक की ट्रांसपोर्टेशन फ्री।
आज की जो गाय लेगा जो भी भाई हाँ जी हाँ जी, फ्री मिलेगी जी।
सही है जी। तो दूसरी गाय दोस्तों आप लोगों के सामने आ चुकी है।
हाँ जी।
सुभाष जी, क्या डिटेल है जी?
पहली बार भी आई कुलवीर भाई,
पहले बार में कब की ब्याई है भाई?
इसको हो गए छः सात दिन जी।
छह सात दिन की ब्याई, कद वज़न बहुत है भाई।
हाँ हाँ जी, ब्रीड देख लो जी।
ब्रीड भी है और कद वज़न दिखने परखने में खूबसूरती भी बहुत है।
हाँ जी हाँ
कितना सा बच्चा क्या सॉरी इसका जी?
बछड़ा जी।
बछड़ा मेल काफ।
हाँ जी।
और दूध कितने का वाली रहेगी भाई?
दूध पंद्रह प्लस दे देगी जी पहली बार में। अब बारह लीटर अब भी होगा इसमें, कोई भाई चेक कर ले।
पंद्रह,
ग्यारह बारह लीटर चार पाँच दिन की ब्याई अब दे रही जी।
ग्यारह बारह लीटर अभी निकालने वाला।
हाँ जी
जैसे अडर की शेप है, सलवटें पीछे से दिखा रही है, शाम तक बढ़िया भर जाता होगा अडर, है ना जी?
हाँ जी। बहुत ही बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
ओके जी, और क्या दाम भाई इसका रखा है?
इसके पचानवे हज़ार रुपये लेंगे जी।
नाइन्टी फाइव थाउज़ेंड, पिचानवे हज़ार दोस्तों दाम इसका रखा गया।
जी
ब्याई हुई है दूसरे ब्यांत में, सॉरी पहले ब्यांत में, पहले ब्यांत में, और चार दांत और बच्चा बछड़ा मेल काफ।
हाँ जी। पहले ब्याह जी। चार दांत है मुँह से जी। हाँ जी। बछड़ा जी। हाँ जी।
ओके जी, तीसरी गाय लिए। तीसरे नंबर पर दोस्तों एक और गाय आप लोगों के सामने आ चुकी है जी। कद वज़न इसका भी देखते जाइए, बढ़िया है, पतली चमड़ी वाली है, अडर की शेप, आंचलों का साइज़ गैप एक समान है। चलाते रहिए भाई। सुभाष जी क्या डिटेल है जी?
ये कुलवीर भाई दूसरी बार ब्याई है।
कब की ब्याई है जी?
इसको दूसरा ही दिन है जी आज।
दूसरा ही दिन ब्याई को दूसरे बार वो अडर दिख रहा है कि दूध इसका निकला हुआ है।
आज बिल्कुल खीस से खाली की हुई है। हाँ जी।
हाँ जी हाँ,
हाँ अब इसमें खीस होगा दस ग्यारह लीटर।
दस ग्यारह लीटर खीस।
हाँ जी।
और भाई बच्चा क्या जी इसका?
बच्चा बछड़ा है जी।
बछड़ा मेल काफ है जी इसका।
हाँ बच्चे के लिए भाग रही है। हाँ जी।
हाँ हो जाता है जी, उसमें कोई दो राय नहीं है।
हाँ।
और भाई कितने दूध पर जाएगी?
पंद्रह प्लस दे देगी जी।
पंद्रह प्लस ये दे देगी।
हाँ जी।
बाकी ना दोस्तों आप लोग ना अडर की शेप देखिए, आप लोगों को अडर की शेप से भी अंदाज़ा हो जाएगा, जैसे सलवटें पीछे से दिख रही हैं।
ब्रीड दूध देती है कुलवीर भाई। ब्रीड आप देख सकते हैं शाइनिंग इसकी।
हाँ सही है जी।
हाँ जी।
और क्या दाम सुभाष जी इसका रखा?
पैंसठ हज़ार रुपये की जी।
सिक्सटी फाइव थाउजेंड, पैंसठ हज़ार, मात्र पैंसठ हज़ार बोलूँगा दोस्तों।
हाँ जी। और 500 किलोमीटर ट्रांसपोर्ट फ्री है, ये आप गिफ्ट समझ सकते हो या ऑफ़र समझ सकते हो, जो भी, ये दीपावली ऑफ़र ही है जी।
साथ में ओके जी, बांधिए भाई, इसे आगे लेकर आइए जी चौथी गाय।
हाँ जी।
इससे आगे चौथे नंबर पर दोस्तों एक और ये ऊंचे कद काठ वाली गाय आप लोगों के सामने है जी। साहीवाल ब्रीड में ये भी आती है जी। जैसे भाई ने स्टार्टिंग में भी बताया था ना कि ज़्यादा इनका काम जो है वो साहीवाल ब्रीड पर ज़्यादा काम करते हैं और साहीवाल की भी बढ़िया बढ़िया गाय लेकर आते हैं। गाय की क्वालिटी देखते जाइए। सुभाष जी क्या डिटेल है जी?
ये भी कुलवीर भाई दूसरी बार ब्याई है।
दूसरे बार में कब की ब्याई है जी?
आठ दिन की ब्याई है जी
आठ दिन हो गए ब्याई को।
इसके पीछे भी बछड़ा है जी।
मेल काफ़ी इसका है।
अब आठ दिन की ब्याई में कोई भी भाई पंद्रह लीटर दूध चेक कर सकता है जी।
पंद्रह लीटर दूध निकालने वाला।
हाँ जी।
और अडर आप लोग सामने देख सकते हो दोस्तों, अगर इसका दूध रोका होता ना जी तो एकदम फिक्स कर जाना था अडर इसने।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ।
अभी भी आंचलों का साइज़ गैप बढ़िया दिखा रही है।
हाँ जी।
और क्या दाम भाई इसका रखा गया जी?
ये सत्तर हज़ार रुपये के देंगे जी।
सेवेंटी थाउज़ेंड, सत्तर हज़ार।
अठारह लीटर तक दूध दे देगी, पीछे बछड़ा है।
हाँ जी।
पंद्रह लीटर पे कोई भाई चेक कर ले जिसका दूध।
अठारह लीटर दूध दे देगी, पंद्रह लीटर अभी निकालने वाला बच्चा, बछड़ा, मेल काफ और दाम रखा गया है जी सत्तर हज़ार।
जी। हाँ जी।
सही है जी, साथ में 500 किलोमीटर की ट्रांसपोर्टेशन भी मिल जा, मिल रही है आज, वो भूल मत जाना।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, वो फ्री है जी।
ओके, एक बात और भाई, अगर कहीं खरीदी किसी ने इधर पड़ोस में से ली तो फिर कितना कम, पाँच हज़ार कम हो जाए।
जी। उसको पाँच हज़ार रुपये कम कर देंगे जी।
ओके, बांधिए भाई, इससे आगे पांचवी गाय ले आइए।
हाँ जी।
इससे आगे दोस्तों पांचवें नंबर पर एक और गाय आप लोगों के सामने आ चुकी है जी। कद काठ देख लीजिए पहले इसका, उसके बाद देखिए अडर की शेप। अडर की शेप काफ़ी शानदार, आंचलों का साइज़ काफ़ी अच्छा और ये गाय मिल्क वेन भी बहुत अच्छी दिखा रही है। चलाते रहिए भाई सुभाष जी, डिटेल बता दीजिए क्या डिटेल है जी।
कुलवीर भाई, ये दूसरी बार ब्याई है।
दूसरे बार में कब की ब्याई है जी?
इसको भी सात से आठ दिन हो गए ब्याई को जी।
सात से आठ दिन की ब्याई है। एक बात बोलूँगा जी, जिस घर से आई थोड़ी सी केयर कम की गई है।
नहीं सर जी, इसका केयर भी मान सकते हो और इस, इसमें गुण भी है।
हाँ जी।
ये पहली बार इसने रिकॉर्ड करवाया सत्रह लीटर दूध जी।
अच्छा जी।
और एक महीना भी ड्राई नहीं हुई
अच्छा, दूध से ड्राई की नहीं गई,
हुई नहीं, एक महीना भी बड़ी मुश्किल से हुई है जी।
फिर तो ऐसी रहेगी भाई, फिर ज़्यादा इसमें वो चर्बी नहीं चढ़ेगी, है ना जी।
हाँ जी।
और
और अब आठ दिन की ब्याई में सोलह सत्रह किलो अब निकाल रही है जी बछड़ा जी।
बच्चा क्या जी साथ में? बछड़ा।
हाँ जी, बीस किलो आराम से दूध देगी ये।
ओके जी,
सोलह सत्रह किलो अब निकाल रही है और पहली बार भी इसने सत्रह लीटर रिकॉर्ड कराया हुआ, सरकारी टैग लगा हुआ है इसको।
सही है। कान में दोस्तों टैग आप लोग सामने देख सकते हो।
हाँ दूसरी बार अब ब्याई है जी।
ओके,
जो कुलवीर भाई लंबा समय दूध देती है ना, वो गाय थोड़ा सा चर्बी मोटापा कम लेके आती है, उनको ड्राई करना पड़ता है जी।
हाँ जी, सही है जी। सुभाष जी ये तो है जी, एचएफ जैसा सिस्टम हो गया कहने का मतलब।
हाँ जी।
क्या दाम भाई इसका रखा गया?
इसके ना कुलवीर भाई पिछले थन पे थोड़ा सा रगड़ लग गई थी ब्याने से पहले, ऊपर, नीचे नहीं है वो देख सकते हो, ऊपर है, दूने में कोई दिक्कत नहीं।
पीछे, हाँ जी। अच्छा जी, हाँ बिल्कुल नीचे आगे नहीं है, जहाँ से दूध आता है वहाँ नहीं, उससे थोड़ी आधा इंच ऊपर है जी।
हाँ तो हाँ जी, कोई दूने में दिक्कत नहीं है।
ओके जी,
ये कुलवीर भाई अस्सी हज़ार रुपये की दे देंगे, पाँच सौ किलोमीटर ट्रांसपोर्ट भी फ्री दे देंगे, और अब भी कोई भी भाई सत्रह लीटर, सोलह सत्रह लीटर की चेक भी कर सकता है इसको।
सही बात है जी।
कई भाई कहते हैं दूध होता नहीं, ऐसे ही बता देते हैं। तो आठ आठ दिन की गाय ब्याई में सोलह किलो, पंद्रह किलो जो निकाल रही हैं, उन गाय को आप क्या समझोगे जी?
वो ब्रीड है तो ब्रीड है तो तभी निकाल रही हैं भाई, सही है ना जी।
हाँ जी हाँ
बाकी उसमें कोई दो राय नहीं, जैसे जो बात आपने स्टार्टिंग में बोली, जहाँ हर वीडियो में बोलते हो कि यहाँ पर जो भी एनिमल मिलेगा वो ब्रीड में ही मिलेगा।
जी जी। ब्रीड में सिलेक्शन, सिलेक्टेड गाय होती हैं जी।
सही है जी, बहुत अच्छी बात है। बाकी दोस्तों कॉन्टैक्ट नंबर आ रहा है जी स्क्रीन के ऊपर, जो भी भाई बातचीत करना चाहता है या कोई भी गाय आप लोगों को पसंद आती है ना जी, तो आप लोग स्क्रीनशॉट भाई को ज़रूर सेंड कीजिए, तो अंदाज़ा हो जाता है जी।
हम्म। जी हाँ उससे पता लग जाता है। हाँ जी
इससे आ गई जी अपनी ये छठी गाय सामने, राठी ब्रीड में है जी, गदरी राठी, सही है।
हाँ जी। राठी गदरी जी। हाँ जी हाँ जी
बाकी कद काठ बहुत शानदार, बहुत वजन वाली गाय है।
जी।
और इसकी भी ब्रीड के बारे में चलो आगे तो आपसे जानूंगा, लेकिन देखकर अंदाज़ा होता है कि भाई ये अच्छी ब्लड लाइन वाली गाय।
नहीं सर जी देखो कुलवीर भाई, अब तो आप बहुत वीडियो बनाते हो इन पे भी, अब तो आपको हमसे भी ज़्यादा नॉलेज हो गया होगा।
हाँ जी। नहीं आपसे ज़्यादा तो नहीं, चलो कुछ कुछ हर दिन सीख रहे हैं जी।
<laughs> भाई सारा दिन आप वीडियो बनाते हो, नए नए घरों से बनाते हो, नई नई गाय देखते हो और हर अपने जो व्यूअर देख रहे हो उनको दिखा रहे हो, तो अब तो आपको ब्रीड का और आइडिया पूरा है अभी कौन सी कितने ब्रीड वाली है, कैसी अडर क्वालिटी है।
हाँ जी, सही है जी।
तो कुलवीर भाई ये दूसरी बार भी आई है, इसको लगभग पंद्रह दिन हो गए जी।
अच्छा, कब की ब्याई है जी? पंद्रह दिन की ब्याई।
हाँ जी, बछड़ा है जी।
बच्चा क्या है जी? बछड़ा मेल काफ़ी।
हाँ जी,
और कितने के दूध वाली है भाई?
चौदह पंद्रह लीटर दूध दे रही है जी।
अभी चौदह पंद्रह तैयार है, तो जाएगी भाई कितने पर?
हाँ जी, वो हो सकता है एक दो लीटर बढ़ जाए जी।
अच्छा जी।
हाँ जी, लेकिन हम तो दे सकती है ज़्यादा और, पर हम जिसका हमारे पास एनिमल ज़्यादा होते हैं, हमारी सेवा के हिसाब से भी चौदह पंद्रह चौदह पंद्रह चल रही है।
हाँ जी। हाँ जी। ओके।
पीछे बछड़ा है, शुद्ध राठी है, प्योर जिसको कहते हैं, किसी ने ब्रीडिंग करनी हो तो फुल प्योर राठी का है जी।
हाँ जी। ओके, तो सुभाष जी क्या दाम भाई इसका करे हो फिर?
इसको अठावन हजार रुपये जी, फिफ्टी एट थाउजेंड
फिफ्टी एट थाउजेंड, अट्ठावन हज़ार दोस्तों दाम रखा गया जी।
जी
डिटेल क्लियरली भाई ने बताई है गाय के बारे में, बाकी आप लोगों के सामने है।
जी। और सभी गायों के जितनी गाय दिखाई है आपने, हर एक गाय का अडर क्वालिटी और थनों की बनावट देख सकते हैं, एक से बढ़कर एक गायों के।
हाँ जी, एक से बढ़कर एक, सही बात है।
और किसी प्रकार का ये नहीं भी दूध नहीं रोक, निकाला रोका हुआ है, गाभण है तो भी आप देख सकते हो और ब्याई है तो भी देख सकते हो।
ओके जी, ले जाइए भाई, बांधिए, इससे आगे लेकर आइए जी सातवीं गाय। इससे आगे दोस्तों सातवें नंबर पर एक और गाय आप लोगों के सामने आ गई जी। क्रॉस ब्रीड में पड़ती है और कद वजन बहुत शानदार, लेंथ आप लोग गाय की देखिए कितनी शानदार, फिट बॉडी। और सुभाष जी डिटेल भाई बताते जाइए जी, इसकी क्या डिटेल है जी।
कुलवीर भाई ये अपने घर की गाय है, पिछले साल आपा खरीदी थी और अब ये दूसरी बार ब्याने वाली है जी।
हाँ जी। अच्छा जी, कितना समय पड़ा भाई अभी?
अभी सर इस महीने के एंड तक भी आ जाएगी, यानी कि 20-22 दिन में।
अच्छा जी, बीस बाईस दिन अभी पड़े हुए हैं।
हाँ जी,
और दूध भाई कितना दिया फिर पहले ब्याह में?
पिछली बार इसने 24-25 लीटर दूध कंटिन्यू दिया जी।
चौबीस पच्चीस।
हाँ जी, और आप अब इसको छोड़ हो गए लगभग 50 दिन हो गए इसको दूध छोड़े हुए।
कहने का मतलब सही टाइम पर ड्राई कर दी गई थी।
हाँ जी, वो अपने तो उसी हिसाब से इसका चारा पानी पहले घटा दिया था तो ड्राई कर दी थी, और जब इसको ड्राई किया तो भी ये 13-14 लीटर से की बड़ी मुश्किल से।
हाँ जी। क्या दाम रखा गया भाई इसका?
ये सर जी कोई भी भाई ले साठ हज़ार रुपये की दे देंगे जी।
सिक्सटी थाउज़ेंड, साठ हज़ार आज का दाम है पाँच सौ किलोमीटर की ट्रांसपोर्टेशन के साथ।
हाँ अगर कोई बीस दिन बाद पूछे तो इसके रेट में चेंजिंग होगी जी।
वो अलग बात है जी। हाँ जी।
हाँ जी।
तो सुभाष जी इस बार दूध कितना मानते हो आप?
दूध पच्चीस प्लस देगी जी।
पच्चीस प्लस।
पच्चीस की गारंटी है जी।
जर्सी और एचएफ का क्रॉस बोल सकते हैं ना जी।
और एक बात और कुलवीर भाई, ऐसी गाय कोई और भी भाई लेना चाहे, पच्चीस लीटर, बीस से लेके तीस लीटर तक की तो अब पचास हज़ार से लेके सत्तर पचहत्तर हज़ार के बीच में दिलवा भी देंगे जी।
हाँ जी। हाँ जी। बाहर से कहने का मतलब मिल जाएगी, सही है।
हाँ जी, अपने पास भी होती है, आप दो तीन गाय रखते हैं, ज़्यादा नहीं रखते। आज कोई गाय है नहीं अपने पास क्रॉस में, ये अपने खुद की गाय है।
ओके।
कई बार आप वीडियो में ओवरव्यू में दिखाते हो तो ये खड़ी होती है अंदर।
सही है जी, बाँध दीजिए भाई, इसे आगे लेकर आइए जी आखिरी गाय। इससे आगे दोस्तों भाई साहब की ये जो आठवीं अंत वाली गाय है जी वो आप लोगों के सामने आ चुकी है जी। कद काठ काफ़ी शानदार, काफ़ी मजबूत बॉडी स्ट्रक्चर वाली ये गाय है, भारी भरकम वजन। और सुभाष जी डिटेल बता दे जाइए भाई।
सबसे पहले तो इसकी एक खासियत बताता हूँ जी मैं।
हाँ जी।
इस गाय का जिस अपा किसान फार्मर से ली है, उस गाय ने इसका नाम रखा है विकास।
अच्छा जी। अच्छा, इस गाय का नाम है विकास।
विकास।
अच्छा जी।
उस बंदे ने जब से बछड़ी वो कहते मैंने पाली और इसकी माँ भी थी, इसकी माँ लेके आए थे वो वो कहते उन्होंने बहुत विकास किया और जब से ये पैदा इसका नाम ही हमने विकास रख दिया।
हाँ जी। अच्छा। बढ़िया बात है। अच्छी बात है जी, अच्छी बात है।
हाँ जी। और इसके पीछे जी बछड़ा, इसको ब्याई हो गए पंद्रह दिन हो गए जी।
तो हाँ जी। कब की ब्याई है जी? कौन से ब्यांत में?
अब दूसरी बार ब्याई है जी,
ओके जी। और दूध भाई कितना?
नौ से दस लीटर दूध है जिसमें।
दोनों समय का।
हाँ जी हाँ जी।
ओके जी। बढ़ेगी और कुछ ना कुछ?
बढ़ भी सकती है जी, लेकिन आप तो जो है करंट में वो बता रहे हैं। अपने को लाई को दो तीन दिन हुए, जो आज कंडीशन में है वो आपको बता रहे हैं जी। उन्होंने तो चौदह किलो बता के दी हमें, लेकिन हम चौदह आज हमारे पास नहीं है।
अच्छा जी।
हमारे पास नौ दस लीटर दूध है, कोई भाई चेक करे, बारह प्लस तक ये जा सकती है, लेकिन आज कोई चेक करे नौ दस लीटर दूध इसमें कंटिन्यू है जी।
चलो हो। सही बात है जी। बाकी क्या है ना, गाय ज़्यादा हो जाती हैं, थोड़ी केयर में भी कमी आ जाती है।
हाँ जी, नहीं आके दो चार दिन खाती भी नहीं है जी।
हाँ जी। बाकी क्या है कि अगर अच्छे घर में चली गई तो हो सकता है अगर अच्छी सेवा पानी इसका करें तो विकास उधर जाकर कर जाए।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
सही है जी। क्या दाम भाई रखा है?
विकास का रेट रखा जी मात्र उनतीस हजार रुपये जी,
उनतीस हजार, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड दोस्तों, मात्र उनतीस हजार दाम रखा गया इस गाय का, साथ में 500 किलोमीटर ट्रांसपोर्टेशन।
प्लस पाँच सौ किलोमीटर ट्रांसपोर्ट फ्री। और जिस भाई से आई है ना वो अब तो यहाँ है ही नहीं, वो तो फॉरेन चले गए, उन्होंने इतना विकास किया जी।
अच्छा जी। हाँ सही बात है।
हाँ जी, पूरा विकास किया और विकास का रेट है उनतीस हजार रुपये।
तो आगे देखते हैं फिर विकास किस घर में होता है जाके।
हाँ जी हाँ जी
सही है जी। बांधिए भाई सुभाष जी, आप आइए कैमरे के सामने। तो सुभाष जी ये होगी आज वाली गायों की डिटेल।
जी।
फार्म पर गाय फिर भी काफ़ी अवेलेबल हैं, मेरे हिसाब से 20-25 तो होंगी, है ना जी?
हाँ, इतनी बीस बाईस होती है जी।
हाँ जी, चलो बढ़िया बात है जी।
हाँ जी,
और दूसरी अपनी डेयरी कैसी चल रही है जी?
वो भी बढ़िया चल रही है जी।
उधर ज़्यादा ब्रीड कौन सी होती है फिर?
वहाँ भैंस है और एच एफ गाय है जी।
हाँ जी। एच एफ और भैंसें उधर ज़्यादा रहती हैं।
हाँ जी,
वो कितनी का घर पर अवेलेबल रहती हैं, क्या उनका सिस्टम?
बीस के लगभग अब है जी।
भैंसे और एचएफ गाय।
हाँ जी, आठ नौ गाय है और ग्यारह बारह भैंस है जी।
और दूध क्षमता भाई कितनी कैसे रेटों में मिल जाती हैं जी?
भैंस अपने पास दस किलो से लेके बीस बाईस किलो तक की मिलती है जी। रेट साठ हज़ार रुपये से लेके और एक लाख दस पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार तक जी।
एचएफ गाय जी,
एच एफ गाय अपने पास चालीस हज़ार से लेके अस्सी हज़ार के बीच की जी।
दूध
दूध पंद्रह लीटर से लेके पच्चीस से पच्चीस अट्ठाईस लीटर तक हाँ जी।
बढ़िया बात है जी। तो बाकी ऑनलाइन ऑफलाइन की सुविधा है,
हाँ, ऑफलाइन आके ले तो उसको जी आदमी की क्या क्वांटिटी है या उसकी फैसिलिटियाँ क्या है, कैसा उसका व्यवहार है, आके पता लगता है। वीडियो में कई बार बोली से नहीं पता लगता है, कईयों को लगता है इसका स्वभाव गर्म है, कई कहते हैं ठंडा है, लेकिन जो मिलके एक्सपीरियंस होता है किसी भी भाई को वो सबसे बड़ा है जी। और मैं ये नहीं कहता जो भाई वीडियो देख रहे हैं वो ऑनलाइन नहीं खरीदे, हम कहेंगे ऑफलाइन आके देख के लो, आपको व्यवहार का लोकेशन का पता लगेगा जी।
बढ़िया बात है। तो अंत में प्रॉपर एड्रेस और फ़ोन नंबर रिपीट कर दीजिए भाई।
नाम Subhash Bishnoi, address Ganganagar main city के बिल्कुल बाहर करणपुर रोड सैनिक स्कूल के सामने, मोबाइल नंबर अठानवे दो सौ चौरानवे जीरो तैंतीस सत्तावन और पचानवे चार सौ पचानवे बाईस आठ सौ एक।
ओके जी, धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा बातचीत करके।
धन्यवाद।